जीरो टॉलरेंस भ्रष्टाचार हो तो ये बहुत जल्दी नज़र में आ गया और ये किसी न किसी कारण से पकड़े गए और इन्होंने एक फौरी तौर पे इतिश्री करने के लिए इन्होंने एक बाबू को सस्पेंड कर दिया जिसका इस विभाग से इससे कुछ भी लेना देना ही नहीं, वो एक सर्किल में बैठता है। और चूरू ज़िले का जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर है, DEO जिसको बोल रहे हैं, उनके संज्ञान में होता है। ये जो ट्रांजैक्शन हुए हैं उनकी आईडी से हुए हैं, तो ये तय है कि कहीं न कहीं इसके तार बड़े अधिकारियों से जुड़े हुए हैं।
हर सरकार का वो विभाग जिससे शायद कहीं ना कहीं सबसे ज़्यादा राजस्व सरकार को प्राप्त होता है, और ऐसा हम नहीं कह रहे, उस विभाग के वो आंकड़े कहते हैं जो सरकार को सबसे बड़ा राजस्व देती है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं आबकारी विभाग की। और क्या हो जब आपको पता पड़े कि इसी आबकारी विभाग में करीब साढ़े चार करोड़ का गबन होने की सूचना है, और वो भी पुख्ता है, और ऐसा हम नहीं कह रहे हैं। आपको बता दें कि इस के जो सबूत है वो भी एक ऐसे व्यक्ति के पास है जिसने इस पूरे घोटाले का पर्दाफाश किया। हमारे साथ में वो मौजूद हैं। भाई साहब, आबकारी विभाग में आपका कहना है कि साढ़े चार करोड़ का घोटाला है, किस सबूत के बिहाफ पे आप ये आरोप लगा रहे हैं और ये कह रहे हैं?
देखिए, ये जो गबन है, ये राजस्व की जो चोरी है, जिन लोगों ने की है वो इस बात को अच्छे से जानते हैं। आंकड़े कहाँ हैं, आंकड़े क्या है। एक सरकारी आदेश निकला था और ये भ्रष्टाचार आज से नहीं हो रहा। कांग्रेस सरकार से जब से एक व्यक्ति को किसी अच्छी पोस्ट पे प्रमोशन के नियमों को दरकिनार करके उसका प्रमोशन किया, उस प्रमोशन के बाद ये भ्रष्टाचार चल रहा था। लेकिन भारतीय जनता पार्टी जीरो टॉलरेंस पे काम कर रही है। जीरो टॉलरेंस भ्रष्टाचार हो तो ये बहुत जल्दी नज़र में आ गया और ये किसी न किसी कारण से पकड़े गए और इन्होंने एक फौरी तौर पे इतिश्री करने के लिए इन्होंने एक बाबू को सस्पेंड कर दिया जिसका इस विभाग से इससे कुछ भी लेना देना ही नहीं, वो एक सर्किल में बैठता है।
अच्छा, एक छोटी सी बात यह है कि जिन सबूतों की आप कर रहे, बात कर रहे हैं और जिस व्यक्ति की आप बात कर रहे हैं, हम जानना चाहेंगे ताकि आम जनता भी को समझ में आए, उसको भी पता पड़े कि आप किस व्यक्ति की बात कर रहे हैं। क्या आप उसका नाम बता सकते हैं?
देखिए, जिस तरीके से जो अपने चर्चा चल रही है, ये केवल एक चूरू ज़िले की और चूरू ज़िले का जो डिस्ट्रिक्ट ऑफिसर है, DEO जिसको बोल रहे हैं, उनके संज्ञान में होता है। ये जो ट्रांजैक्शन हुए हैं उनकी आईडी से हुए हैं। तो ये तय है कि कहीं न कहीं इसके तार बड़े अधिकारियों से जुड़े हुए हैं, सेक्रेटरीट से जुड़े हुए हैं। और जब से प्रमोशन होके एक व्यक्ति को वहाँ लगाया गया था उसके बाद से लेके और ये लक्ष्मीकांत जी, लक्ष्मीनारायण जी कोई DEO हैं ऑफिसर वहाँ, और उनके बारे में पहले भी कोई सीकर में ऐसी जांच थी जो जांच को दबाया गया या जांच को लिपापोती करके बंद कर दिया गया। लेकिन ये जो आंकड़े हैं, ये जो सूचना है, ये पुख्ता सूचना है कि उन्नीस लाइसेंसधारियों को जिस तरीके से पैसा डाला गया है और शराब उठा ली गई, और ये कितना बड़ा गबन है, हम यही चाहते हैं कि सरकार इसकी जांच करे और जो दोषी अधिकारी है उनको सस्पेंड करे। और सस्पेंड करने वाली ये चीज़ें हो, इस न्यूज़ को दबाने के लिए, इस सूचना को दबाने के लिए, इस भ्रष्टाचार को दबाने के लिए नहीं, उन्होंने एक बहुत बड़ा चक्रव्यूह रचा। उस चक्रव्यूह में जो अधिकारी इसमें लिप्त है उनको उस एजेंसी का या जांच कमेटी का जो है अध्यक्ष बना दिया गया। तो जांच स्वतंत्र हो, जांच निष्पक्ष हो, इसके लिए उस अधिकारी को भी हटाया जाए उस जांच।
आपने कहा कि 19 लाइसेंसधारियों को आ, इसका फ़ायदा दिया गया, तो वो जो तमाम 19 जो लाइसेंसधारी हैं वो एक ही ज़िले के हैं या राजस्थान के अलग-अलग ज़िले में?
यही तो विषय है, यही तो विषय है कि वो एक ही जिले के और अधिकारी जो है इसको समाप्त करने के लिए और इतिश्री करने के लिए एक बाबू पे इसका लांछन डाल के उसको सस्पेंड कर देते हैं। लेकिन क्या एक ही ज़िले में ये आईडी हैक होगी? क्या जो है साइबर क्राइम इसी एक ही आईडी से एक ही ज़िले में होगा? और एक ही ज़िले में होता है तो थोड़ा थोड़ा प्रत्येक 200 से ऊपर जो लाइसेंसधारी है उनके खातों में जाना चाहिए। ये केवल उन्नीस लोगों के खाते में कैसे गया? तो ये बहुत सी चीज़ें हैं।
इस इस घोटाले का आपको कैसे पता पड़ा और इसके जो तमाम जो कागजात हैं जो आपके हाथ में है वो आपने किस प्रक्रिया के तहत निकलवाए?
देखिए, एक आदेश निकला था आबकारी विभाग का जिसमें ये तय हुआ था एक समायोजन का नियम है इनके पास। उस नियम के तहत इनसे अधिकारियों से, जिला अधिकारियों से पूछा गया था कि आपके यहाँ समायोजन राशि किन किन लाइसेंसधारियों को दे दी गई या दे दी गई या नहीं दे दी गई। तो इस पे जो है सबका जवाब जो है यस में आया था कि हमने समायोजन किया है, लेकिन केवल चूरू का नहीं आया था कि हमने समायोजन, उन्होंने ना लिख के भेजा था उस सीट पे। उसके आधार पे कुछ जो जागरूक कार्यकर्ता हैं, जागरूक लोग हैं जो भ्रष्टाचार के खिलाफ भी काम करते हैं, भ्रष्टाचार सहन भी नहीं करते, उनके वो मेरे पास आए और उन्होंने मुझे बताया, तो मैंने इसकी जानकारी ली, एक्सेल शीट निकाली, उसमें पता लगा कि किस किस तरीके से किन किन लोगों को। तो ये राजस्थान में चूरू ज़िले में जो अप्रैल से लेके अगस्त तक चार करोड़ बावन लाख रुपए का जो है राजस्व गबन हुआ है, उसके तार कहाँ से जुड़े हैं, कौन कौन इसको करने वाले हैं, सब अधिकारियों को इसमें जांच के दायरे में लेके जांच की जाए और दोषी अधिकारी को पनिश कराया जाए और सरकारी राजस्व को नुकसान पहुंचाने वाले के खिलाफ कार्रवाई हो।
ये एक्सेल शीट जो आपके पास है, ये एक बार आप कैमरे पे दिखा सकते हैं ताकि आम जनता भी देख सके और उसे भी ये विश्वास हो जाए कि हम हवा में ये बात नहीं कर रहे हैं, हम प्रॉपर सबूत के साथ में ये बैठे हैं। आप देख सकते हैं ये कागज़ वो है जो इन्होंने सूचना के अधिकार के तहत इस कागज़ को निकलवाया। तमाम उन उन्नीस लाइसेंसधारियों का डेटा इस कागज़ में मौजूद है, जो अनाधिकृत रूप से लाइसेंस की प्रक्रिया के अंदर हम कह सकते हैं कि धोखे से उसमें कुछ करके इन लाइसेंसधारियों को फ़ायदा पहुंचाया गया। और उनका साफ तौर पर कहना है कि चूरू ज़िले का एक DEO इसके अंदर इन्वॉल्व है और सरकार से, प्रशासन से ये मांग कर रहे हैं कि इसकी पुख्ता तौर पर जांच हो और जो भी अधिकारी, भले ही वो निचले लेवल का अधिकारी हो, उच्च दर्जे का अधिकारी हो, जो भी अधिकारी दोषी पाया जाए उसे कटघरे में लाया जाए, उसे सख्त से सख्त सज़ा हो और करीब साढ़े चार करोड़ रुपए का जो राजस्व में जो हानि जो हो रही है इस पूरी कार्रवाई के चलते, वो हानि भी इन्हीं तमाम दोषियों से वसूली जाए। सहयोगी कैमरामैन अजय के साथ उमंग माथुर, जनता दरबार।